अम्रित काल का ये पहला बजेट विख्षीत भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चितों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाउं गरीब किसान मद्धिमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजेट के लिए बढ़ाई देता है साथियों परंपरागत रूप से अपने हाथ से औजारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ सुरुजन करने वाले करोडों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मिस्ति, अंगिनित लोगों की बहुत बढ़ी लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माव की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बार अनेक पोथसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पीएम विश्वकर्मा काउशल सम्मान याने पीएम विकास करोडों विश्वकर्माव के जीवन में बहुत बड़ा बनलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएगों कारवार, रोजगार में ब्रस्त महलाएगों या गरकाम में ब्रस्त महलाएगों उनके जीवन को आसान बनाने के लिए, बीचे वर्षों में सरकार ने अनेक विद कदम उठाए हैं जल जीवन मिशन हो, जुला योजना हो, पियम आवाद योजना हो, ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा, उसके साथ साथ, महलाएगों सेलफ हेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र, आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाप एकवार कर चुका है, उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए, त इसलिए विमेन सेलफ हेल्प गुरूप उनके सरवांगन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी, महलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है, और जन्दन एकाउंट के बाद, कि विशेस बचत योजना सामान ने परिवार की गुरूप आपव बहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है, ये बजेट सहकारिता को ग्रामिन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा, सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है, स्टोरेज केपेसिटी, बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलाम हुआ है, इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा, किसानों, पशुपालतों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत में लेगी। साथ यो, अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है। इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल अग्रिकल्चर इंट्रास सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आये हैं। आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है। भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है, अनेक नाम है। आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है, पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है, तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है। और इसलिए आवशक है एक नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए। इसकी एक नई पहचान, विशेश पहचान आवशक है। इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न, स्री अन्न की नई पहचान दी गई है। उसके प्रोचान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाए गई है। श्री अन्न को दी गई प्राफिक्ता से देश के छोटे किसानों, हमारे आदिवाजी भाईबेन जो किसानी करते हैं। उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा। साथियों, ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनामी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा। बजेट में हमने टेक्नलोजी और न्यू इकोनामी पर बहुत अधिक बल दिया है। इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो पर्शन से जादा के वृद्धी के गई है। इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्ये का अभूत परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गती देगा। ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर परदा करेगा। एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए अवसर अप्लब्द कराएगा। इस बजेट में इस अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बनाया गया है। MSM के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रर्ण की गारंटी की व्यवस्ता की गई है। अब प्रिजम्टिव टेस्क की लीमिट बढ़ने से MSM को ग्रो करने में मदद मिलेगी। बड़ी कंपनिया द्वारा MSM को समय पर पेमेंट मिले। इसके लिए नई व्यवस्ता बनाई लिए है। साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्ता हो, साहस हो या संकल पलेने का सामर्थ हो। जीवन के हर शेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रभुगधारा बना हुआ है। संब्रूत और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है। जैसे भारत की युवा शक्ती ये भारत का विशे सामर्थ हैं, वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ती है। मद्यमबर को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अनेकों निर्णे लिए और Ease of Living को सुनिश्चित किया है हमने Tax Rate को कम किया है साथ ही Process को Simplified, Transparent और Fast किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर को टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्ची और विक्सित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बढ़ाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समुरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत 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 दन्यवाद